पिता ऑटो रिक्शा चलाते थे, बेटे को cricket पसंद था। पिता जानते थे cricket महंगा खेल है, लेकिन बेटे को cricket से इश्क है वो ये भी जानते थे। इसलिए उन्होंने दिन रात मेहनत की और अपने बेटे को कहा कि तुम सिर्फ cricket प्रैक्टिस करो, बाकी सब मुझ पे छोड़ दो। रोजाना सौ रुपये देते थे। उस समय सौ रुपये एक ऑटो रिक्शा वाले के लिए रोजाना कमाना मुश्किल था, लेकिन वो दिन रात मेहनत करते थे ताकि मेरा बेटा कामयाब क्रिकेटर बने। Mohammad Siraj जानते थे कि मेरे पिता इतना मेहनत कर रहे हैं, तो वो भी जी जान से लग गए। अपने प्लेटिना बाइक में सौ रुपये का पेट्रोल डलवाते और सीधे cricket प्रैक्टिस के लिए जाते, और वो पैसा कहीं और बर्बाद नहीं कर रहे थे, केवल और केवल अपने प्रैक्टिस पे उन्होंने ध्यान लगाया और उसका नतीजा क्या हुआ, आज Mohammad Siraj आपके सामने हैं। लेकिन वही पिता जिन्होंने इतना संघर्ष किया अपने बेटे को इतना महान क्रिकेटर बनाने में, उसी पिता का जब देहांत हुआ तो Mohammad Siraj उनसे मिल भी नहीं पाए थे। जी हाँ, ये ऑस्ट्रेलिया दौरा था, कोरोना का टाइम था और क्वारंटीन हुए थे Mohammad Siraj. उनके पिता तिरपन साल की अवस्था में ही उनकी मौत हो गई थी और ये सूचना गई, लेकिन मजबूर थे siraj, अपने पिता से नहीं मिल पाए। लेकिन आज उनके पिता जहां भी होंगे वहां से अपने बेटे की इस कामयाबी पे ज़रूर फक्र कर रहे होंगे। Mohammad Siraj ke bare me आपको क्या अच्छा लगता है नीचे कमेंट में ज़रूर बताइए और इस तरह की कहानियों के लिए cricket की मुझे ज़रूर फॉलो करते रहिए, अपना प्यार देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।